मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से ख़ड़ा करना चाहता हूँ, उस काम में लगा हूँ फिर मैंने एक और एक्सपरिमेंट किया, मेरे पास कुछ छोटे बच्चे हैं जिनको चश्मे हैं आँखोंपर अब उनके माबाप बहुत परिशान है कि ये चश्मा कैसे उत्रे, मोटे मोटे चश्मे हैं छोटे बच्चों तो मैंने उनको भी सिखा जिया देखो, सवेरे सवेरे सो कर उठो और मुगा थूक आँख में लगाओ, काजल की तरह से तो बच्चों ने चालू कर दिया, बच्चे बहुत बोले होते हैं, सीधे होते हैं, कोई भी बात अगर समझ में आए तो करते हैं अब आपको हैरानी होगी कि चश्मे उतर गए, सिर्फ ये लार में लगाए आप भी करके देख लीड़े जिनकों की चश्मे बस अंतर इतना है कि बच्चों को जल्दी उतरे, आपको थोड़ा देर में उतरेंगे लेकिन उतर जाएंगे उम्र जादा बढ़ेगी तो थोड़ा दिन करना पड़ेगा, कम उम्र में बहुत जल्दी उतर जाए आँखों की रोश्नी बढ़ानी है, तो मूा की लार सुबह सुबह की आँखों में लगाईए काजल की तरह और एक बताता हूं, एक बीमारी आती है जिसको हम कहते है कंजिक्टिव इस, आँखों की बीमारी है अक्तर उसमें आखे लाल हो जाती, आखों में बहुत जलन होती है जैसे खुन उतर आया हो आखों में, वो कंडिशन हो जाती है कोई भी आयुरवेट की दवाप खाएंगे, तीन से चार दिन में ही बीमारी ठीक होती है लेकिन अपकी बार अगर ये बीमारी आए तो आप ये करना सुबह सुबह उठते ही मूंकी लार लगाना 24 गंटे के बाद आपको पता ही नहीं चलेगा बीमारी का ले 24 गंटे में ठीक होते है अगर बच्चों में बच्पन से आँखों के ऐसे कोई रोग है जैसे मेरे पास एक छोटा बच्चा है आठ साल का है उसका मैं ठीक्मेंट कर रहा हूँ उसकी आँखे टेड़ी है वो देखता कहीं है और दिखता कहीं है उसको ऐसा है अब उसके माता पिता गरीब है और वो आपरेशन का खर्चा नहीं उठा सकते उस बच्चे पर मैं यही एक्सपरिमेंट कर रहा हूँ लगबग मुझे चार साड़े चार महीना हो गया है और उसका तेड़ापन जिसको हम लोग हिंदी में केते बहेंगापन उसका भेंगापन लगातार कम हो रहा है और आखों की पुतलियां बिल्कुल बीच में सैट हो रहे तब मुझे थोड़ी जिग्यासा हुई और मैंने एक बहुत बड़े वेग्यानिक को पूछा दिल्ली में कि ये लार में क्या है एक्शुली इसका एक्टिव इंग्रेडियंट्स क्या है तो उन्होंने का भाईया जितने एक्टिव इंग्रेडियंट्स मिट्टी में है वो सब लार में है तो मैंने आपको गता मिट्टी में 18 एक्टिव इंग्रेडियंट्स है लार में वो सब के सब हैं इसलिए लार शरीर के लिए बहुत ही कीम्ती है बेश कीम्ती है इसको कभी नश्ट नहीं करना इसकी मददते आप बहुत सारे रोग ठीक करते और दो चार बाते बता दू क्या- थोड़ी मालिश करते रही है छे-8 महीने में धग्डा धब्बा बिल्कुल साफ हो जाए जले हुए का धब्बा शरीर में और कोई ऐसा अंग में सफेद दाग बिख रहा है या काला दाग हो गया या फलाना हो गया निमागा हो गया एक्जीमा हो गया मानलो खराब बीमारी है सोराइसिस वो भी ठीक होती है इसी लार बस इतना है कि साल भर करना पड़े मुफट का इलाज है फोकट का इलाज बागवट्ट जी ने जितने भी इलाज बताए है सब फोकट के और मुफट के बाहर जाने की जरूरत ही नहीं है तो आप इसकी डिसीज में इसका एक्सप करिए घौड हो जाएं कहीं शरीर में उस पर इक्सपरीमेट करिए होडे फिल्तियों पर इसका एक्सपरीमेंट करिए मैंने यह चारों終 beslिक है है आपी रिजल्ट को rhe लेंगे बस इतना ही है कि आप दूसरों को भी बताते जाएंगे तो आपने अपना दुख्ष को कम कर लिया आप दूसरों का भी कम कराईए ना तभी मोख्ष जाएंगे पाखों की बीमारी है हमारे घरों में जैसे चश्मा चड़ गया है दिखाई कम देता है आँख में मोतिया बिल्द आगया है केटरेक्ट हो गया है मयोपिया है रेटीनल डिटेच्चमेंट है ये सब बीमारीों की बहुत अच्छी दवा अपने पास है देशी गाय का मूत्र आँख में डालो गाय का मूत्र लेलो देशी गाय का मोतल में भरके रखो एक-एक मूत उसको आँख में डालो तो बहुत अच्छा है नहीं तो शाम को सोते सब देशी गाय का मूत्र जैसे ही आप डालेंगे आपकी आखों से चश्मा उतर जाएगा जेशिघाय का मुट्र डालेंगे मोठी या बिल्द अपने आप गड़ जाएगा बिना ओकरीर बार बार उनका पानी आना बंगोगा जिनको आँखों में खारिश होती रहती है, वो खारिश ठीक होगी, जिनकी आँखें लाल रहती है अक्तर, वो आँखों का लाल लालामी ठीक कर देगा, आँखों की 20 से ज्यादा बीमारिया गाई के मूत्र से ठीक हो जाती है, मैंने गोमूत्र पर लगवग 20 साल बितर्च कि इतना अधुत है यह कि इसका वर्णन करो घंटों घंटों लगते हैं। गाए के मूत्र का उपियों का आप करिया आपकों के लिए बहुत ही बढ़िया दावा है। बस इसका ज्यान ये रखना है कि गाए का मूत्र लेना वो गाए देशी होनी चाहिए और गाए गर्ववती ना हो। गाए जब गर्ववती होती है उस समय का मूत्र मत लेना नहीं तो आपों में जलन हो जाए। गाए की बच्चिया का लेना हो। जो मा नहीं बच्चा सबसे अच्छा है। और यही गाए का मूत्र अगर कान में डालो गया तो कान के कही रोग ठीक करेगा। जैसे कान में से अक्तर ममाद आता है पस निकलता है गोमूत्र डालो खीक हो जाएगा। कान से कम सुनाई दे रहा है गोमूत्र डालो अच्छा सुनाई देगा। कान में फोड़े फुमती हो जाएं को मुत्रडालों ठीक हो जाएगे कान में से कही बाल घम ऐसी आज आती रहती हैं कान की बीमारियों के लिए और एक जवा अपने रसोई में हैं रसुली में नहीं धर में हैं, एलोविरा. एलोविरा सा फ्लांट अपने धर में लगा के रखो थोड़ा सा उसका पस्ता काट उसका छील कर रस निकाल लो, वो एलोविरा कहरे कान में डालो तो कान की लज्बा र Michalak हर भीमारी में ये भी काम उन्या कार वी झाल झाल